Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, मैं हूं बादल कुमार और आप देख रहे हैं JHBD vlogs my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, मेरे एक न्यू ब्लॉग पे आप सभी का फिर से स्वागत है।
तो फ्रेंड्स अभी टाइम हो रहा है 8, सो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। और
आज है डेट 2 तारीख। जैसे कि फ्रेंड्स देख सकते हैं, अभी हम घर से निकल चुके हैं और रास्ता में है और अभी हम लोग जा रहे हैं Tuti jharna, जो कि डिस्टेंस मेरे घर से 15 से 20 किलोमीटर है। तो डिस्टेंस को तय करने में अराउंड वही मिनिमम आधा घंटा लगेगा। तो फ्रेंड्स चलिए फिर पहुंच के आपसे हम वहां पे मिलते हैं। तो चलिए फिर इस वीडियो में बने रहिएगा। अगर आप इस चैनल में न्यू हैं तो प्लीज़ जल्दी जल्दी जाइए, लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि मेरा यूट्यूब पे जितने भी नोटिफिकेशन आए सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो फ्रेंड्स तो फिर चलिए चलते हैं। यहाँ पे गाड़ी रेडी हो चुका है और सोनू भी रेडी है, आकाश भी रेडी है और अभी हम लोग यहाँ से चलते हैं और निकलते हैं यहाँ से और फिर देखते हैं कितना टाइम लगता है। मिनिमम हम लोग को यहाँ से 10 से 15 मिनट लगने वाला है। अराउंड यहाँ से 10 किलोमीटर है। तो चलिए फिर चलते हैं, यहाँ से निकलते हैं।
तो फ्रेंड्स फाइनली देख सकते हैं अभी हम लोग Tuti jharna पहुंच चुके हैं, क्योंकि मंदिर देख सकते हैं सामने दिख रहा होगा। और ये बहुत ही पवित्र धार्मिक स्थल है। यहाँ पे शिव जी के नाभि से, मतलब बोलिएगा तो एक तरह से 12 महीना उनके नाभि से पानी की धारा बहते रहती है। जो शिवलिंग है उसके ऊपर हमेशा गिरते रहते हैं और पानी का बहाव भी काफ़ी तेज़ है। और हमेशा 12 महीना, चाहे वो गर्मी रहे चाहे कुछ भी कोई भी सीज़न रहे, हमेशा पानी गिरते रहते हैं। और एक ऐसा यहाँ पे चापाकल है जिससे यहाँ के आसपास के पूरे गांव के पानी सूख जाते हैं कुआं चापाकल के, बट उस चापाकल का पानी यहाँ नहीं सूखता है, खुद ब खुद यहाँ का पानी गिरता है। तो उस चापाकल के दिखाएंगे हम आपको, तो वीडियो में बने रहिएगा। और तो फ्रेंड्स चलिए अभी हम आपको वीडियो दिखाते हैं मंदिर का। चलिए फिर। तो फ्रेंड्स मेन मंदिर यहाँ से जाना है और कुछ सीढ़ी है यहाँ से चलिए अभी उतरते हैं हम लोग। यहाँ से अभी हम लोग नीचे उतरते हैं और जो मेन मंदिर है हम आपको दिखाएंगे फिर। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये है Tuti jharna प्राचीन Shiv mandir, जो कि बहुत ही पवित्र स्थल है। और अभी हम आपको अंदर से दिखाते हैं कि किस टाइप में यहाँ पे शिवलिंग में पानी गिरता है, जो कि उनके नाभि से गिरते हैं पानी और जो कि साल भर गिरते हैं। चलिए आपको हम दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ से कुछ अंदर जाने का, मंदिर का अंदर जाने का रास्ता, तभी हम आपको अंदर जाके दिखाएंगे। चलिए फिर आपको हम अंदर जाके दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये मंदिर का थोड़ा सा बगल का नज़ारा है, जो कि अगर आप यहाँ पे पूजा करने आते हैं तो आप यहाँ पे नहा भी सकते हैं। नहाने का भी सुविधा देख सकते हैं यहाँ पे बना हुआ है, आप आसानी से यहाँ से नहा के भी पूजा कर सकते हैं। देख सकते हैं पानी भी बहुत साफ है, ये देखिए।
तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है कि अभी हम Tuti jharna में हैं, जो कि प्राचीन शिव मंदिर यहाँ पे है। और यहाँ पे एक बाबा रहते हैं जो कि इस मंदिर का देखभाल करते हैं और पूजा भी करते हैं इस मंदिर में। और तो इस बाबा ही हमें बताएंगे कि इस मंदिर का खासियत क्या है। तो बाबा बता सकते हैं कि इस मंदिर का खासियत क्या है?
देखिए बाबू, ये इस मंदिर का नाम हो गया प्राचीन शिव मंदिर Tuti jharna.
हाँ।
ये मंदिर पूरा जमीन का गर्भगृह से निकला हुआ है। पूरा मंदिर जो है मट्टी से ही ढका हुआ था, वीरान रूप में था।
हाँ।
यह मंदिर कब का है, किसने बनाया, कौन बनाया है, इसका कोई इतिहास नहीं है कि द्वापर का है, त्रेता का है, सतयुग का है, भगवान विश्वकर्मा जी बनाए हैं, इसका कोई इतिहास नहीं है।
हम्म।
जब गोमो टू बड़का करना रेलवे लाइन बन रहा था तो मट्टी खुदाई करके इधर से पटरी में बिछाने के लिए ले जाया जा रहा था।
हम्म। हाँ।
पटरी उसका जो लाइन गुजरा हुआ है यहाँ से 50 मीटर का अंदर ही है। और वहाँ ले जाया जा रहा था, तब जैसे मट्टी उठा के ले जा रहा था तो ऊपर वाला गुंबज दिखाई दिया मजदूर को। मजदूर पूरा पुनः आया और अपना ठेकेदार को सूचना दिया कि यहाँ पर कुछ निकला हुआ है। ठेकेदार आया, गुंबज को देखा, मंदिर का प्रारूप देखा। ठेकेदार जो थे गुजरात के रहने वाले थे, राम जी परमार कच्छी। उन्होंने जब आया मंदिर का प्रारूप दिखाया, उन्हें भली भांति रूप से खुदाई किया, साफ सुथरा करवाया, जिसमें बाहर मुख्य 3 दरबार निकले। उसके बाद फिर 6 फीट का बरेंडा है, फिर नीचे अंदर जो है पताल शिव, यानी 6 ठो सीढ़ी नीचे उतरना पड़ता है ज़मीन से। उसके बाद नीचे उतर के और पताल में मतलब कि नीचे शिवलिंग है, शिवलिंग के ऊपर में भगवान विष्णु जी विराजमान है, जो विष्णु भगवान के नाभि से कंटिन्यू 12 महीना 24 घंटा जल अभिषेक शिवलिंग के ऊपर विष्णु भगवान के दोनों हाथों के द्वारा होते रहता था बाबा। यह मंदिर जो है कि कब है, किसने बनाया, इसका कोई इतिहास नहीं है।
तो
और मंदिर बहुत पुराना है। विष्णु भगवान के नाभि से माँ गंगा जल अभिषेक करते रहती है। ये पताल शिव हो गए, उत्तर में नदी है, पूरब में शमशान घाट है, बगल में हैंड पंप है जो बिना हैंडल चलाए हुए जल गिरते रहता है। मतलब कि यहाँ अगर आपको डॉट इन फील का बीमारी हो कि कहीं से कनेक्शन किया गया है तो मतलब कि भगवान भोलेनाथ ने चमत्कार दिए हैं कि बगल में बोरिंग हुआ हैंड पंप चापाकल के लिए, उसमें भी जो है कि हैंडल आपको चलाने की आवश्यकता नहीं है।
हम्म।
आप देख सकते हैं, घूम सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि भगवान और भक्त का यहाँ कहानी है बाबा। कोई सा श्रद्धालु जब यहाँ आते हैं, इस मंदिर प्रांगण में पहुँचते हैं, जो भगवान शिव का आस्था और विश्वास रखते हैं, भाव अनुसार आने के बाद साक्षात रूप में शिवलिंग के पास ही, मतलब शिवा गले सर्पमाला, भगवान भोलेनाथ का शिवलिंग के पास सर्प देवता नज़ारा मिलेंगे। अंदर में विष्णु जी हैं जो जल अभिषेक कर रहे हैं, उनका गले में नाग और नागिन दोनों विराजमान एक साथ होकर के उस व्यक्ति के देगा जो भगवान के ऊपर विश्वास आस्था रखता है भाव अनुसार आने के बाद।
सबको तो नहीं हो पाता है, लेकिन लक है कि जो उस विश्वास के साथ आते हैं।
जो भगवान पे आस्था और विश्वास, जो मन का भगवान पे जो ज़्यादा ध्यान रखते हैं, अगर वो मन से अगर इच्छा अपना यहाँ मांगना चाहते हैं भगवान से तो।
हाँ, तो देखिए जी, जो भी व्यक्ति जिस कार्य के लिए आते हैं वो तो भोलेनाथ उनका पूरा करते हैं। ये तो नहीं कि किसी यहाँ से कोई खाली गए हैं, अभी तक वैसा तो कुछ नहीं बेटा। यहाँ शादी विवाह, यज्ञ, यज्ञ पवित्र, मुंडन, उपन्यास सब होता है।
हाँ, यहाँ पे एक विवाह भी स्थल है, धार्मिक स्थल माना जाता है, इसी कारण से यहाँ विवाह भी होता है।
विवाह स्थल है बेटा, शादी विवाह जो है कि कम से कम 800 से 1000 के बीच में सब विवाह संपन्न होता है इसी जगह पर। और शादी विवाह, रुद्राभिषेक, महामृत्युंजय के जाप ताप हवन आदि सब चलते रहता है बाबा। मतलब कि अब उधर तो कोरोना काल की वजह से थोड़ा सा
तो फ्रेंड्स, आपको जैसे बाबा ने बताया कि जो एक हैंडपंप है जिसे साल भर पानी गिरता रहता है और पूरे
इसमें सोनी, इससे लो बेटा पानी।
जो कि पूरा मोहल्ला में, वो पूरा गांव में यहाँ पे आसपास के पानी ख़त्म हो जाता है गर्मी के दिनों पर, उस हैंडपंप में खुद पर खुद पानी गिरते रहता है। चलिए तो आपको हम उस हैंडपंप को दिखाते हैं।
जय भोले, जय भोलेनाथ।
जय भोलेनाथ।